नमस्ते बच्चों, पिछले वीडियो में हमने कहानी नंबर एक, एकता में बल की थी। आज हम करेंगे कहानी नंबर दो, बंदर और टोपी वाला। आइए हम इसे पढ़ते हैं। किसी गांव में एक टोपी बेचने वाला रहता था। वह प्रतिदिन शहर से टोपी लाकर गांव में बेचता था। एक बार टोपी वाला शहर से टोपी खरीद कर लौट रहा था। उस दिन गर्मी बहुत अधिक थी। रास्ते में वह एक पेड़ की छाया में रुक गया। वह बैठकर आराम करने लगा। कुछ देर में उसे नींद आने लगी और वह सो गया। उसी पेड़ पर कुछ बंदर बैठे थे। एक छोटा बंदर नीचे आया और थैले से एक टोपी निकालकर पहन ली। उसे देखकर सारे बंदर थैले से टोपी निकालकर पहनने लगे। कुछ देर बाद जब टोपी वाले की नींद खुली तो उसने अपना थैला खाली पाया। उसकी सारी टोपियां बंदरों ने पहन रखी थीं। कुछ देर सोचने के बाद उसने अपनी टोपी उतार कर नीचे फेंक दी। यह देखकर सभी बंदरों ने भी अपनी टोपी उतार कर फेंक दी। टोपी वाले ने सारी टोपियां इकट्ठी की और थैले में भरकर चला गया। शिक्षा, हमें दूसरों की नकल नहीं करना चाहिए। इस प्रकार बच्चों, ये कहानी आपको अपनी हिंदी व्याकरण की कॉपी में करना है। धन्यवाद।